आज हम कोशे का जो की जीवन की मौलेक एकाई है उसके विशेर पर चर्चा करेंगे जब हम प्याज की चिली की अस्ताई स्लाइड एक उच्च शक्ती वाले सयुक्त सुष्मदर्शी से देखते हैं तो हम समान दिखने वाली सरचनाय दिखती है जैसा की चत्र में प्रदर्शित है यह सबी सरचनाय एक बड़ी सरचना बनाती है जैसे प्याज ये छोटी छोटी सरचनाय जो हम देख रहे हैं शल्ककन प्याच की मूलबूत एकाई है इन सरचनाओं को कोशिका कहते हैं हर एक जीव जन्तू कोशिकाओं से बना है यद्यपी कुछ जीव एक कोशिक भी होते हैं उधारण, अमीवा, पेरमीश्यम तथा बैक्टीरिया आदी प्रत्यक बहकोशिक जीव जैसे पादप तथा जन्तू एक कोशिका से ही विक्सित हुआ है कोशिकाओं विभाजत होकर अपनी ही जैसी कोशिकाओं बनाती है इस प्रकार सभी कोशिकाय अपनी ही जैसी कोशिकाय बनाती है कुछ जीवों में विबिन प्रकार की कोशिकाय भी होती है कोशिकाओं की आकरती तथा आकार उनके कारियों के अनुरूप होती है कोशिका किस से बनती है? कोशिका के तीन मुख्य अंग है प्लेजमा जिल्ली, केंद्रक तता कोशिका द्रव्य प्लेजमा जिल्ली अत्वा कोशिका जिल्ली या कोशिका को बहारी पर्यावन से अलग करती है यह कुछ पदार्द को अंदर अत्वा बहार आने जाने देती है इसलिए इसे वर्णात्मक पारगम में चिल्ली कहते हैं यह लचीली चिल्ली है जो की कार्बोनिक अनो जैसे लिपिट तथा प्रोटीन से बनी है ओक्सिजन और कार्बन डाय उक्साइड जैसी गैस इसके आर्थ पार विस्रन प्रक्रिया द्वारा आ जा सकती है कोशिका बित्थी पादब कोशिकाओं में लेज्मा जिल्ली के अतरिक कोशिका बित्थी भी होती है यह मुख्यता सेलिलोज एक चटल पदार्ट से बनी होती है पादब कोशिका में परासरन द्वारा पानी की हानी होती है तो कोशिका जिल्ली सहित आंतरिक पदार्ट संकुचित हो जाते हैं इस घटना को जीवत रविव कुँचन कहते हैं केवल जीवत कोशिकाओं में ही परासरन द्वारा चल अवशोशन की शंता होती है नाती मृत कोशिकाओं में कोशिकाओं बित्ती के कारण पादप कोशिकाओं परिवर्दनिय माध्यम को चंतु कोशिकाओं की अपेक्षा आसानी से सहन कर सकती है केंद्रक केंद्रक के चारो ओर तोरी परत का एक स्थर होता है जिसे केंद्रक जिल्ली कहते हैं केंदरक के अंदर का कोशिका द्रव्य केंदरक के बाहर केंदरक जिली में प्रस्तुत चिदरों से जाता है केंदरक में क्रोमोसोम होते हैं जो कोशिका विबाजन के समय छड़ा कर दिखाई पड़ते हैं क्रोमोसोम DNA तथा प्रोटीन से बना होता है DNA आनुआचिक गुण है जिसमें कोशिका के निर्मान वो संगणन की सभी आविश्यक सूचनाए होती है DNA के क्रियात्मक खंड को जीन कहते है जो कोशिका विवाजित नहीं हो रही होती है उसमें यह DNA क्रोमेटिन प्रदार्द के रूप में विद्यमान रहता है क्रोमेटिन प्रदार्द दागे की तरह की रचनाओं के एक जाल का पिंड होता है जब कभी भी कोशिका विवाजित होने वाली होती है तब यह क्रोमोसोम में संगणित हो जाता है कोशिका द्रव्य प्लेजना चिल्ली के अंदर कोशिका द्रव्य एक तरफ बदार्थ है इसमें बहुत से विशिष्ट कोशिका के गटक होते हैं जिने कोशिका का अंगक कहते हैं प्रत्यक अंगक कोशिका के लिए विशिष्ट कार्य करता है कोशिका आंगग जिल्ली युक्त होते हैं अंतर द्रव्य चालिका जिल्ली युक्त जलियो तथा शीट का एक बहुत बड़ा तंत्र है अंतर द्रव्य चालिका की रचना भी प्लेचना जिल्ली के समरूप होती है अंतर द्रव्य चालिका दो प्रकार की होती है खुर्दरी अंतर दर्विय चालेगा और चिकनी अंतर दर्विय चालेगा खुर्दरी अंतर दर्विय चालेगा तैयार प्रोटीन को आवश्यक्ता नुसार अन्य भागों में भेज देती है चिकनी अंतर दर्विय चालेगा वसो तथा लिपिड अनो को बनाने में सहायता करती है कुछ प्रोटीन तथा वसा कोशिका जिल्ली बनाने में सहायता करते हैं इस प्रक्यरा को जिल्ली जीवत चनन कहते हैं गोलजी उपकरण गोलजी उपकरण चिल्ली युक्त पुटिका है जो एक दूसरे के उपर समनांतर रूप से सजी रहती है जिने कुंडिका कहते हैं इयार में संचलेशिक पदार्थ गोलजी उपकरण में पैक किये जाते हैं और उन्हें कोशिका के बहार तता अंदर विविन शेत्रों में भेज दिया जाता है इस कार्य में शामिल है पुटिका में पदार्थों का संचयन, रूपांदरन तता बंद करना कुछ परिस्तिती में कोलजी उपकरण में सामानी शक्कर से चटल शक्कर बनती है कोलजी उपकरण के द्वारा लाइससोम को भी बनाया जाता है लाइससोम, लाइससोम कोशिका का और पशिष्ट निप्टाने वाला तंत्र है यह कोशिका अंग को के तूटे फूटे भागो को पाचित करके कोशिका को साफ करता है कोशिका में अंदर आने वाले भारी बदार जैसे बैक्टीरिया अत्वा भोजन ता पुराने अंगक लाइससोम में चले जाते हैं जो उन्हें छोटे छोटे टुकडों में तोर देता है लाइससोम में बहुत शक्तिशाली पाचनकारी इंजाइम होते हैं कोशिकीय चया पचय में व्यवधन के कारण जब कोशिका शतिकरस्त या मृत्थ हो जाती है तो लाइससोम फर्ट जाता है और एंजाइम अपने ही कोशिकाओं को पाचित करते हैं इसलिए लाइससोम को कोशिका का आत्मगाती थेली भी कहते हैं सराचना त्मक द्रिश्टी से लाइससोम जिली से गिरी हुई सराचना होती है जिनमें पाचक एंजाइम होते हैं RER एंजाइमों को बनाता है Mitochondria Mitochondria कोशिका का बिजली घर होता है Mitochondria ATP के रूप में उर्जा प्रदान करता है Mitochondria में दोरी चल्ली होती है पारी चल्ली चिद्रित होती है पीद्री चल्ली बहुत अधिक वलित होती है ये वले ATP बनाने वाली रसायनिक क्रियाओ के लिए बड़ा शेत्र बनाता है Mitochondria में उसका अपना DNA तथा Ribosome होता है अधा Mitochondria अपना कुछ प्रोटीन स्वयम बना सकता है Plastid Plastid केवल बादब खुशिकाओं में होते है Chromoplast Rangin Plastid Chlorophyll वर्नक बौदों में प्रकास अंसलेशन के लिए Chloroplast बहुत आविशक है Chloroplast में Chlorophyll के अधिरिक विबन पीले अध्वानारंगी रंग के वर्नक भी होते है Leukoblast Shwed तदा रंग ही Plastid Leukoblast Plathmik रूप में Stars, तेल तदा प्रोटीन जैसे पदार्ट संचित होते है Plastid भी बीदरी रचना में बहुत सी जिल्ली वाले पड़ते होती है जो Stroma में स्थित होती है Plastid, भाई रचना में Mitochondria की तरह होता है Mitochondria की तदा Plastid में भी अपना DNA तता राइबुसों होता है रजदानिया रजदानिया ठोस अत्वा तरह पदार्ट की संगराग थेलिया है चन्तु कोशिकाओं में रजदानिया छोटी होती है जबकि पादप कोशिकाओं में रजदानिया बड़ी होती है पौदों के लिए आवशब बहुत से पदार्ट रजदानियों में स्थित होते है ये अमीनों अमल शरकरा विबिन कार्बोनिक अमल तथा कुछ प्रोटीन है